हे एवरीवन, तो आज हम शेयर कर रहे हैं एक बहुत ही टेस्टी नए नाश्ते की रेसिपी जिसे बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी है और बहुत ही कम टाइम में बनाकर रेडी कर सकते हैं। और इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी है और टेस्टी के साथ ये हेल्दी भी है ये नाश्ता। तो अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए इसे हम बना लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे बड़ा वाला मिक्सर जार ले लेंगे और एक कप यहाँ पे मैं सूजी ऐड कर रही हूँ। तो बारीक या आ, मोटी वाली जो भी आपके पास हो आप ले सकते हैं। उसके बाद एक कप सूजी के लिए मैं आधा कप यहाँ पे दही ले रही हूँ और जितना दही मैं ली हूँ उतना ही आपको पानी इसमें डालना है। तो ज़्यादा पानी इसमें नहीं डालना है, दही के हिसाब से आपको पानी डालना है। तो आधा कप के करीब मैं डाली थी दही, उसके बाद मैं आधा कप पानी डाली हूँ। उसके बाद थोड़ा सा चीनी ऐड की हूँ और एक चम्मच रिफाइन ऑयल डाली हूँ। इससे बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनता है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से ग्राइंड हो गया है और इसको हम एक बाउल में निकाल लेंगे। तो यहाँ पे एक मिक्सिंग बाउल ले लेंगे और इसमें हम डाल देंगे। तो ये अभी गाढ़ा दिख रहा है तो हम पानी इसमें डालेंगे, इतना हमें गाढ़ा नहीं चाहिए। तो इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल करके हम बेटर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे बेटर को। तो सभी को अच्छे से निकाल लेंगे मिक्सर जार में से और ये काफ़ी गाढ़ा दिख रहा है। तो इसमें हम डालेंगे आ, मतलब तीन दो तीन चम्मच पानी इसमें हम डाल देंगे और इसको क्या करेंगे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि ये बेटर है ना वो अच्छे से मिक्स हो जाए। और आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से ग्राइंड हो गया है फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स ये नाश्ता बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी है और बहुत ही कम टाइम में बनाकर रेडी कर सकते हैं। और इसे बनाने के लिए आपको ज़्यादा ऑयल की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बस एक से दो चम्मच में ऑयल में ये बन के रेडी हो जाता है ये नाश्ता और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी बनता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से मैं मिक्स कर दी हूँ और इसमें हम डाल देंगे एक बारीक प्याज काट करके इसमें हम डाल रहे हैं। और उसके बाद इसमें हम डाल देंगे आ, हरी मिर्च डाल देंगे दो। तो यहाँ पे मैं दो हरा मिर्च इसमें ऐड की हूँ और उसके बाद इसमें हम डाल देंगे एक खीरा। तो खीरा को मैं कद्दूकस करके यहाँ पे डाल रही हूँ, आप चाहें तो यहाँ पे शिमला मिर्च और गाजर भी ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पे हम डाल देंगे कच्चा जीरा। तो कच्चा जीरा आप ज़रूर ऐड कीजिएगा, इससे बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनता है। और स्वाद अनुसार नमक हम डाल देंगे। और उसके बाद यहाँ पे मैं सोडा डाल रही हूँ। सोडा डालने से ना हमारा नाश्ता जो है फूला फूला सा बन के रेडी होता है फ्रेंड्स। तो इसको हम सभी चीज़ों को मिक्स कर देंगे फ्रेंड्स। और सब्जियाँ में आपको जो पसंद हो वो आप इसमें कटिंग करके आप डाल सकते हैं। ऐसा नहीं है कि जो हम डालें वो ही आप डालें, तो आपको जो पसंद है वो आप इसमें डाल सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी बन के रेडी होता है फ्रेंड्स। तो आप देख सकते हैं इस इसका कंसिस्टेंसी इस तरीके से आपको रखना है, आपको पतला ज़्यादा नहीं करना है। तो इसको हम क्या करेंगे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप सोडा ऐड करेंगे ना तो उसके बाद सोडा ऐड करने के बाद दो से तीन मिनट तक आपको इसी तरीके से मिक्स करना है ताकि सोडा अच्छे से मिक्स हो जाए। तो अगर आपके पास सोडा ना है नहीं हो तो आप इनो भी यहाँ पे डाल सकते हैं, उससे भी बहुत ही अच्छे से नाश्ता फुला फुला सा बनता है।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दो से तीन मिनट हो गया है फेंटते हुए, मुझे मिक्स करते हुए, और अच्छे से ये मिक्स हो गया है। और मसाले में जो आपको पसंद हो आप इसमें डाल सकते हैं। तो ये अच्छे से मिक्स हो गया है और उसके बाद हम यहाँ पे एक कंटेनर लेंगे। तो ये कंटेनर प्लास्टिक का है, तो आप चाहें अगर आपके पास जो भी कंटेनर हो वो आप इसमें डाल करके बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा ऑयल डाल दी हूँ ताकि ये इसमें चिपकेगा नहीं। ऐसे तो चिपकता नहीं है बट मैं थोड़ा सा लगा दी हूँ। और सभी बेटर को इसमें हम डाल देंगे इस तरीके से। और फ्रेंड्स ये प्लास्टिक का है तो बिल्कुल ये मतलब ऐसा नहीं है कि ख़राब बनेगा नाश्ता, बहुत ही अच्छा बनता है। और इसमें हम डाल देंगे इस तरीके से, तो आप देख सकते हैं। और यहाँ पे थोड़ा सा डैप डैप कर देंगे ताकि अच्छे से बराबर हो जाए। तो चलिए इसे गैस की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे हम एक ले लेंगे कढ़ाई, कढ़ाई या पैन जो भी हो आप ले सकते हैं। और दो गिलास के करीब यहाँ पे मैं पानी ऐड की हूँ। और इस तरीके से हम स्टैंड इसमें डाल देंगे और ऊपर में हम इस तरीके से डाल देंगे। और फ्रेंड्स इसको हम क्या करेंगे, थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च जो होता है ना पाउडर, वो, वो हम इसमें डाल देंगे। अगर आप के पास चाट मसाला हो, आमचूर पाउडर हो, वो भी आप डाल सकते हैं, या मैगी मसाला हो अभी वो भी आप इसमें डाल सकते हैं। तो डाल करके इस तरीके से हम ढक देंगे और सात से आठ मिनट तक हम इसको पकाएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से ये फूला फूला सा हमारा नाश्ता बन के रेडी हो गया फ्रेंड्स। और इसको हम चेक करेंगे तो ये बिल्कुल रेडी हो गया है। थोड़ा सा हम और इसको ढक लेंगे और थोड़ा थोड़ा देर के बाद हम इसको देखेंगे कि ये अच्छा से पका है कि नहीं। तो यहाँ पे हम फिर से चेक करते हैं और ये बहुत ही बढ़िया से ये पक चुका है। और यहाँ पे मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर दी हूँ और इसको आसानी से आप निकाल सकते हैं। और आप देख सकते हैं बिल्कुल ये कंटेनर में चिपका नहीं है, बहुत ही अच्छे से ये नाश्ता बन के रेडी हो गया है फ्रेंड्स। और हम डीमोल्ड करेंगे तो आपको पता चलेगा ये कितना प्यारा सा नाश्ता बन के रेडी हो गया है और बहुत ही फूला फूला सा बन के रेडी हुआ है फ्रेंड्स। आपको देखने से ही पता चल रहा है ये कितना सुंदर सा बन के रेडी हुआ है और बहुत ही सॉफ्ट सा बन के रेडी हुआ है फ्रेंड्स। तो इसको हम क्या करेंगे, आ, इसको हम फ्राई कर लेंगे। और आप देख सकते हैं ये कितना प्यारा सा बन के रेडी हुआ है, कलर भी बहुत अच्छा है। और आप देख सकते हैं कंटेनर में बिल्कुल नहीं लगा है। तो क्या करेंगे हम, चलिए गैस की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे हम एक पैन ले लेंगे और ब्रश से हम थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे, रिफाइंड ऑयल एक, एक चम्मच के करीब। और इसको हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे ताकि खाने में अच्छा लगे नाश्ता। और ऊपर से हम थोड़ा थोड़ा डाल देंगे ऑयल ताकि ये अच्छे से फ्राई हो जाए और बहुत ही बढ़िया से फ्राई हो जाता है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। और इसको हम पलट लेंगे और दो से तीन मिनट लगता है इसको फ्राई होने में, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स बहुत ही यम्मी सा टेस्टी सा नाश्ता बन के रेडी हुआ है। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस तरीके से बनाना, आपको बहुत ही पसंद आएगा और बहुत ही हेल्दी है फ्रेंड्स। और ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत भी नहीं पड़ता है कि ज़्यादा लगे सामान, ये बहुत ही कम चीज़ों में आपके किचन में ही आराम से मिल जाएगा और आप इसे बना सकते हैं।
और बहुत ही टेस्टी सा बन के रेडी होता है। तो ये बिल्कुल फ्राई हो गया है, तो इसको हम निकाल लेंगे और इसको हम कटिंग करेंगे। तो कटिंग आपको जो मतलब पसंद हो आप कटिंग कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे लंबे शेप में कटिंग करूँगी, आप देख सकते हैं। और बहुत ईजिली से कटिंग हो जाता है फ्रेंड्स, और देखने से ही पता चल जाएगा कि ये कितना स्पॉन्जी सा बनकर रेडी हुआ है फ्रेंड्स, और बहुत ही टेस्टी सा बन के रेडी हुआ है। तो इसको हम काट करके चलिए सर्व कर लेते हैं, तो आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से मैं कटिंग कर ली हूँ और मैं सर्व की हूँ सॉस के साथ। तो आप चाहें तो हरी चटनी के साथ खा सकते हैं या ऐसे भी खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी है, सा लगता है खाने में। और मैं आपको तोड़ के भी दिखाऊंगी ये कितना स्पॉन्जी सा बन के रेडी हुआ है फ्रेंड्स। बहुत ही बढ़िया सा नाश्ता बना बन के रेडी हुआ है और खाने में बहुत ही यम्मी लगता है। तो अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching, bye bye and take.